नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताता हूं कि हमारे दसम भाव का जो फल है, दसम भाव किस चीज़ का कारक है, वो दसवें भाव से हमें क्या-क्या देखना है कुंडली में। तो दसम भाव को कर्म भाव कहा जाता है, विशेष रूप से इसका नाम रखा गया है। ये धर्म और ये कर्म, इससे धर्म देखते हैं, इससे कर्म देखते हैं। कर्म अर्थ आजीविका से है, मतलब हमारी नौकरी कैसी होगी, हमारी व्यवसाय क्या होगा, आपका काम। ये बहुत महत्वपूर्ण भाव है क्योंकि हर व्यक्ति का जीवन में दो तीन मुख्य बातें होती हैं, संतान, वैवाहिक जीवन और कर्म, नौकरी। ये दो तीन प्रश्न मुख्य रहते हैं, तो इस पर बहुत फोकस करना है। दसम भाव क्या है? दसम भाव आपके व्यवसाय का भाव है। आप काम कैसा करेंगे, आप नौकरी करेंगे या आप बिजनेस करेंगे? यदि आप बिजनेस करेंगे तो किस क्षेत्र में बिजनेस करना आपके लिए अच्छा होगा। यदि आप नौकरी करेंगे तो आपको नौकरी किस क्षेत्र में ढूंढनी चाहिए और कौन से क्षेत्र में नौकरी मिलने पर आपको अच्छा उन्नति मिल सकती है। आपकी नौकरी बीच में चली तो नहीं जाएगी या आपको नौकरी मिलते मिलते तो नहीं रह जाएगी। ये सब जो समस्याएं हैं, ये सब समस्याएं या संभावनाएं, ये आपको दसम भाव से देखनी है। दसम भाव से आपको देखना है पिता के संबंध और सुख। इसके लिए मैंने आपको बता दिया है कि इसमें कुछ विवाद है। कुछ विद्वान कहते हैं कि दसम भाव से पिता को देखना, कुछ विद्वान नवम भाव से पिता को देखते हैं। मैं नवम भाव से पिता को देखता हूं, लेकिन पिता के सुख और धन की स्थिति जो पिता से प्राप्त होगी उसे मैं दसम भाव से भी देखता हूं। तो ऐसी स्थिति में दोनों को हम पिता के साथ संबंध या सुख की दृष्टि से रेकमेंड करते हैं, दोनों भावों को। हालांकि प्रधान रूप से नवम भाव से ही पिता को देखा जाता है, तो कुछ लोग इससे भी देखते हैं। अब पद और प्रतिष्ठा आपको कैसी मिलेगी, बहुत अच्छे पोस्ट पर आप सिलेक्शन होगी या प्रतिष्ठा आपको नाम, नेम, फेम कैसा मिलेगा, ये आपको सातवें और चौथे भाव से दोनों से देखते हैं। पद, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा, क्योंकि कर्म ही प्रतिष्ठा दिलाता है सामान्य भाषा। अधिकार प्राप्ति, आप अपने राइट्स के लिए लड़ते हैं क्या? आपको राइट्स मिल जाते हैं इजीली या उनके लिए बहुत संघर्ष आपको करना पड़ता है? जो आपके अधिकार हैं आप उनको प्राप्त कर पाते हैं क्या? ये स्थिति जो है ये भी दसम भाव से देखी जाती है। फिर आप में नेतृत्व क्षमता है क्या, आप नेता बनने के गुण आप में है क्या, नेतृत्व क्षमता कैसी है, ये जो बात है ये भी आपकी, यानी कि लीडरशिप क्वालिटी आप में कितनी है, ये आपके दसम भाव से देखी जाती है। Tenth house लीडरशिप क्वालिटी का भी कारक माना जाता है। और एक कारक माना जाता है सरकारी लाभ का। सरकारी कार्यों से आपको लाभ होगा या नहीं होगा, ये भी tenth house से देखा जाता है। tenth house से देखते हैं उच्च शिक्षा में सफलता, क्योंकि उच्च शिक्षाएं जो भी होती हैं वो व्यवसाय विशेष की होती हैं।
लोअर एजुकेशन सबके लिए कॉमन हो सकती है, लेकिन जब आप बारहवीं कक्षा के बाद की जो एजुकेशन लेते हैं वो किसी व्यवसाय विशेष के लिए होती है, तो वो आपके लिए कैसी रहेगी। और जो बहुत हायर एजुकेशन है, खासतौर पर प्रोफेशनल एजुकेशन की हम यहाँ बात करें, व्यावसायिक शिक्षा जो है उसको देखना है आपने दसम भाव से। अब अच्छे और बुरे कर्म, यानी कि आपका जो व्यावसायिक स्थिति है, आप जो व्यवसाय करते हैं वो अच्छे तरीके से करते हैं, खराब तरीके से करते हैं। क्योंकि व्यवसाय तो एक जैसा हो सकता है, लेकिन उसके तौर तरीके हो सकते हैं कि आप अवैध तरीके से करते हैं, वैध तरीके से करते हैं, आप उसे सामाजिक नियमों, नीति नियमों का ध्यान रखते हुए करते हैं या सब नीति नियमों को तोड़ते हुए करते हैं, या फिर आप इसे मानवीय दृष्टि से करते हैं या फिर क्रूरता की दृष्टि से व्यापार करते हैं। आप लूटने का कार्य कर रहे हैं लोगों को या आप सिर्फ कमाने का कार्य कर रहे हैं लोगों को। ये सब चीज़ें जो हैं ये दसवें भाव से देखनी है। सास, क्योंकि यहाँ आपकी पत्नी है तो पत्नी से चौथे, ये आपकी पत्नी की माता, तो सास जो है वो आप देखते हैं सेवन tenth house से, दसवें भाव से आपने सास को देखना है, सास का सुख कैसा रहेगा, सार्वजनिक जीवन आपका कैसा रहने वाला है, ये भी आपने दसवें भाव से देखना है। मतलब अगर आप बहुत बड़ी सेलिब्रिटी बन जाते हैं तो आप सार्वजनिक जीवन को कैसा जी पाते हैं, या आप अगर सामान्य व्यक्ति भी हैं तो हमारा एक सार्वजनिक जीवन होता है घर के भीतर घर के बाहर। आप देखते हैं कुछ लोगों को घर के अंदर तो स्वभाव बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन बाहर उनकी रिस्पेक्ट बहुत अच्छी है, बाहर उनका स्वभाव बहुत अच्छा है, बाहर लोगों से संबंध बहुत अच्छे हैं। ये सब tenth house की वजह से होता है। फिर आप स्वाभिमानी कितने हैं, आप में स्वाभिमान है या नहीं है, स्वाभिमान है या अभिमान है, ये स्थिति भी tenth house से आप देख सकते हैं। राजनीतिक प्रभाव आपका कितना है, समाज में आप राजनीतिक रुतबा कितना रखते हैं, ये मामला भी आपका tenth house से देखा जाता है, क्योंकि ये कर्म का भाव है और अगर आपका कर्म प्रधान होगा तो राजनीतिक प्रभाव भी बढ़ जाएगा। इसके साथ ही शरीर की अगर हम बात करें तो यहाँ से घुटने देखे जाते हैं, तो घुटने जो हैं आपके ठीक रहेंगे नहीं रहेंगे, घुटनों में रोग है, रिप्लेसमेंट की जरूरत तो नहीं पड़ेगी, घुटने खराब तो नहीं हो जाएंगे, इसके साथ घुटनों पर चोट तो बहुत नहीं लग रही, ये सब चीज़ें जो हैं ये हम tenth house से देखते हैं। इस भाव का कर्म का प्रधान कारक सूर्य को माना जाता है, इसलिए इसका प्रधान कारक तो सूर्य ही है। फिर सूर्य के साथ साथ क्योंकि यहाँ आप पिता को देखते हैं, कर्म को देखते हैं, तो इसलिए यहाँ का कारक गुरु को भी माना जाता है। और दसम भाव में शनि बली होता है दक्षिण दिशा में, इसलिए यहाँ शनि को भी इस प्रभाव का कारक माना जाता है और बुध को भी इस भाव का कारक माना जाता है व्यापारी होने की वजह से। तो आपको देखना है कौन व्यक्ति कैसा कार्य कर रहा है, उसके हिसाब से कारक कम या ज़्यादा होते जाएंगे। धार्मिक व्यवसाय वाले व्यक्ति के लिए गुरु प्रधान कारक हो जाएगा, सरकारी क्षेत्र में काम करने वाले के लिए सूर्य प्रधान कारक हो जाएगा, राजनीति में कार्य करने के लिए सूर्य गुरु प्रधान कारक हो जाएंगे। जबकि ऐसा व्यक्ति जो फैक्ट्री लगा रहा है या ऐसा व्यक्ति जो लेबर के अंतर्गत बहुत काम कर, जिसके अंदर बहुत सारी लेबर काम करती है, तो ऐसी स्थिति में शनि प्रधान कारक हो जाएगा। यदि आप व्यापारी हैं बेसिकली दुकानदार टाइप के व्यक्ति हैं, तो आपके लिए बुध प्रधान कारक हो जाएगा। या बहुत बड़ा व्यवसाय कोई चलाते हैं, मैनेजमेंट बहुत देखते हैं, तो सूर्य और बुध प्रधान कारक हो जाएंगे। तो इस तरह से इस भाव के कारक आवश्यकता अनुसार बदलते रहते हैं। कुंडली की निर्भरता, हम उसमें देखना क्या चाहते हैं, तो उस कारक का विचार भी साथ में करने हैं। कारक के कमजोर हो जाने पर भाव के फल भी कमजोर हो जाएंगे। तो ये मैंने बताया दसम भाव के बारे में। अगली वीडियो में हम बात करेंगे ग्यारहवें भाव के बारे में। तब तक आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।